बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए अगर देखा जाए तो ऐसा लग रहा है कि इंतखाबात का बिगल बज चुका है और आने वाले चंद महीनों में इलेक्शन होना है। पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन की तरफ मामला जाता दिखाई दे रहा है। इलेक्शन कमीशन की तैयारियां हों या सियासी जमातों के दाव पेच हों, इस वक्त तख्त पंजाब की जो जंग है वो सबसे ज़्यादा लड़ने के मूड में दिखाई दे रही हैं सियासी जमातें, और सब अपने अपने घोड़े दौड़ा रहे हैं कि किसी तरह से पंजाब जो है वो कम अज़ कम हमारे हाथ में आ सके। जो इंडिपेंडेंट सर्वे हैं वो कुछ अलग कहानी बता रहे हैं कि किसके हक में पंजाब जाता दिखाई दे रहा है, ना सिर्फ पंजाब बल्कि खैबर पख्तूनख्वा। लेकिन सियासी जमातें इलेक्टेबल्स के सहारे इस पंजाब को फ़तह करना चाहते हैं। क्या हो रहा है अंदर खाते, क्या चल रहा है, वो सारी तफसील आपको बताऊंगा। लेकिन आज बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हुई। आज सुबह से ही तकरीबन दिन तीन बजे के बाद से ऑनवर्ड ये ख़बरें गर्दिश करने लगी कि कोई शाह नाम का शख्स जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा है pti से लाताल्लुकी के लिए। तो दो लोगों की तरफ लोगों का ध्यान गया। एक शाह महमूद कुरैशी थे जो कि ऑलरेडी जेल में हैं, वो तो रिहा होंगे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की पोजीशन में आएंगे, और दूसरी शख्सियत थे गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जो साबिक थे, यानी शाह फरमान, उनके बारे में ये इतला थी कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं। अच्छा, शाम तक ये सारी सिचुएशन इसी तरह से जारी रही कि कुछ ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कुछ ही टाइम के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो सारे टीवी चैनल्स की जो डी एस एन जीज़ हैं यानी सैटेलाइट वैन्स, वो पहुंच गई वहाँ पर प्रेस क्लब में। सारे मीडिया चैनल्स बिल्कुल अलर्ट हैं कि किसी भी टाइम शाह फरमान आ सकते हैं। ड्यूटी मेरी भी लगी हुई थी। मैं को तकरीबन तीन साढ़े तीन घंटे तक इंतज़ार किया कि कब आएंगे, कब आएंगे, कब शाह फरमान साहब आएंगे। भूख भी लग गई, खैर कहीं खाने पीने के लिए बाहर निकल गए। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ख़ुद शाह फरमान से राब्ता करके उनसे मालूम करूं। तो फ़ोन किया तो उन्होंने बताया मुझे कि मेरा तो कोई इरादा नहीं है अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का, ना मेरा किसी से कोई राब्ता है, ना मुझे किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस का कहा है, ना मैंने ऐसा कोई फ़ैसला किया। आप लोगों को किसने कहा है? मैंने बताया जी इधर तो पूरा मीडिया अलर्ट बैठा हुआ है और सारे टीवी चैनल्स अपनी लाइव D S N G vans के साथ। तो मुझे नहीं पता कि जब ये मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो किसी और शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस ना हो जाए, लेकिन ये व्लॉग रिकॉर्ड करने से पहले और शाह फरमान से टेलीफोनिक राब्ते तक तो उनका कोई प्लान नहीं था कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस का। हालांकि हमारे इंटरनल ग्रुप्स में भी ये आ रहा था कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शाह फरमान किया और कुछ ही देर में होने लगी है। तो ये व्लॉग रिकॉर्ड करने से पहले तक कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई, बाद में हो जाए तो पता कोई नहीं है। और शाह फरमान ने भी कहा कि मेरा ना किसी से राब्ता है इस बारे में, ना मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का इरादा रखता हूँ। लेकिन सारे पहले पहले ऐसे ही बोलते हैं, बाद में अगले दिन पता चलता है प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई। तो खैर किस्सा मुख्तसर कि अभी तक ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा के जो लोग हैं उनसे pti के लोगों को खासी उम्मीदें वाबस्ता हैं कि ये देर तक रेजिस्ट करेंगे। परवेज़ खटक की जानिब से उन्हें थोड़ी सी मायूसी ज़रूर हुई, लेकिन आज उनका भी नेमुल बदल लॉन्च कर दिया गया। Ali amin gandapur को ये जिम्मेदारी दे दी गई। आज pti में दो तकर्रियाँ हुई हैं। दो नए नोटिफिकेशन जारी किए हैं। imran khan की मंजूरी के बाद जो इस वक्त सेक्रेटरी जनरल है उमर अयूब, उन्होंने ये दोनों नोटिफिकेशन जारी किए। सदर खैबर पख्तूनख्वा Ali amin gandapur बन चुके हैं परवेज़ खट्टक की जगह, और जनरल सेक्रेटरी जो हैं वो अली असगर ख़ान को बना दिया गया है। तो इन दोनों के नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। आज पूरा दिन मीडिया की स्क्रीन्स को देखने का थोड़ा वक्फे वक्फे से इत्तेफाक हुआ तो पता चला कि तैयब उर्दगान साहब पाकिस्तानी मीडिया पर छाए हुए हैं। I understand कि एक इवेंट है, एक बड़ी तकरीब है, एक सरमनी ऐसी है जिसकी न्यूज़ आनी चाहिए कि जनाब उन्होंने हल्फ उठा लिया, लेकिन उसको इस तरह से मीडिया के हलके दिखा रहे हैं जैसे ये शायद कोई पाकिस्तान का इवेंट है। और मैं ये जो अंडरस्टैंड कर पाया हूँ अभी तक, ऑब्ज़र्व की गई सूरत हाल के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ, वो ये है कि मीडिया के पास भी अब दिखाने को और कुछ भी नहीं है। लाइक imran khan नहीं दिखा सकते, pti के लोग नहीं दिखा सकते, उनका नैरेटिव नहीं दिखा सकते, जो गेस्ट अरेंज करने वाले लोग हैं या टॉक शोज़ अरेंज करने वाले लोग हैं वो भी एक तरह से परेशान परेशान से फिर रहे होंगे कि किसको इनवाइट करें, क्या बताएं, टॉक शो में क्या डिस्कस करें। अगर पॉलिटिक्स को डिस्कस करना है तो वो pti के बगैर किस तरह से डिस्कस की जा सकती है। फिर एक ऐसी सूरत हाल जिसमें नाम भी नहीं लेना, तस्वीर भी नहीं दिखानी, तो ये उनके लिए बड़ी बड़ी मुश्किल सूरत हाल है। फिर आ जाके या तो तैयब उर्दगान साहब है या फिर थोड़ी मुआशी सूरत हाल है, कोई बजट वगैरह के ऊपर डिस्कशन कर लें। बाकी एक ही तरह का नैरेटिव, एक ही जैसी प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक ही तरह के इल्ज़ामात, उनको पब्लिक किस हद तक अब्जॉर्ब कर सकती है, that is a question. मेरा ख्याल है मुश्किल सूरत हाल होगी। खैर, थोड़ी सी सियासी सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं। imran khan Optimistic हैं अभी तक कि इस सारे क्योस का कोई हल निकल सकता है। उनसे कल एक गैर मुल्की टीवी चैनल ने बातचीत करते हुए जब पूछा कि वे आउट क्या है, आप क्या समझते हैं, तो imran khan ने कहा कि वो काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक हैं और उन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं जाके एक सर्टन पॉइंट पर, एक सर्टन स्टेज पे सेंस प्रिवेल करेगी और बातचीत होगी और इसका कोई ना कोई वे आउट निकल आएगा। मुज़ाकरात किससे होने हैं इस बारे में तो pti की क़यादत, जो बची खुची क़यादत समझ लीजिए, वो क्लियर है कि किससे करने हैं। दूसरी तरफ हुकूमती अरकान जो हैं वो कह रहे हैं कि अब कोई मुज़ाकरात नहीं है, बिल्कुल हम आप, वो कहते हैं कि आप दहशत गर्द हैं, हम आपके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करना चाहते। तो आज हमाद अज़हर का एक मैं ट्वीट देख रहा था, उन्होंने कहा कि जो ट्वीट में लिखे गए लफ्ज़ हैं उनके मुताबिक वो कहते हैं कि हम कठपुतलियों से मुज़ाकरात करना भी नहीं चाहते, इनसे मुज़ाकरात करना टाइम का ज़िया है, इसलिए हम हकीकी फ़ैसला साज़ों से मुज़ाकरात करना चाहते हैं और उनसे बात आगे बढ़ाना चाहते हैं। अभी तक इस बारे में फ़िलहाल कोई ब्रेक थ्रू नहीं है, but still as I said earlier कि imran khan थोड़ा पॉजिटिव हैं, ऑप्टिमिस्टिक सोच रख रहे हैं कि कहीं ना कहीं किसी स्टेज पे, किसी पॉइंट पे जाके मुज़ाकरात होंगे। इस सारी सूरत हाल के दौरान जो pti के लिए आज एक अच्छी हौसला अफज़ा ख़बर सामने आई वो डॉक्टर Yasmeen rashid के हवाले से थी, जिन्हें उस केस से डिस्चार्ज कर दिया गया है जो इस वक्त पीटीआई के लिए एक वबाल जान बना हुआ है या उन सारे लोगों के लिए। तो उस केस से उनको डिस्चार्ज कर दिया जाना, ये पीटीआई ने आज बड़ा सेलिब्रेट किया है। यानी उनको ऐसा लगा कि चलें कहीं से कोई तो अच्छी खबर सुनने को मिली, वरना तो तारीख पे तारीख, पेशियों पे पेशियाँ, और जो बाकी ख़वातीन के साथ इस वक्त हो रहा है उसके ऊपर ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन भी लिख रही हैं, अंदर बाहर से भी आवाज़ें उठ रही हैं, लेकिन उन उनके लिए एक ये हौसला अफज़ा ख़बर आज के दिन की थी कि डॉक्टर Yasmeen rashid को कम अज़ कम उस केस से डिस्चार्ज कर दिया गया। और होना भी चाहिए था इसलिए क्योंकि बड़े क्लियर एविडेंस थे कि वो बज़ाहिर बाकियों को रोक रही थी कि जनाब अंदर ना जाएं, बाहर रहें, और वो उनके कुछ बयानात ऑन रिकॉर्ड भी हैं। तो इस सिलसिले में अब उनकी रिहाई के लिए जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबा ने ऑर्डर किया है वो ये लिखा है कि इस केस में इनको डिस्चार्ज कर दिया जाए, गिरफ़्तारी की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी और केस में ये मतलूब नहीं है या गिर, इनकी गिरफ़्तारी की ज़रूरत नहीं है तो रिहा कर दिया जाए। तो मुझे पता नहीं अभी क्या स्टेटस है, हो सकता है कि वो भी इस केस से निकलते ही किसी और केस में मतलूब हों, जैसे वो ज़िले हैदर वाला केस भी है, आ, उसमें शायद ज़मानत है उनकी, लेकिन मुझे पता नहीं है कि फ़र्दर किसी और केस में, जैसे वज़ीर आला साबिक जो थे परवेज़ इलाही, वो एक केस से निकले दूसरे में, दूसरे से निकले तीसरे में, तो करप्शन केस से निकले तो जाली भर्तियों के केस में गिरफ़्तार कर लिया। इस किस्म की सिचुएशन है। तो देखते हैं कि कब तक ये सारा सामना करना पड़ता है। अब तो पीटीआई के वकला जो हैं वो भी कहीं ना कहीं थक गए हैं। imran khan ने भी इसका हिंट दिया कि अब तो हम मेरे वकला जो हैं वो भी कहीं ना कहीं अब घबराना शुरू हो गए हैं। तो मैं सोच रहा हूँ कि वकालत सीख लूँ खुद ही, मैं अपने केसेस में जाके, ये वक्त भी ना आए कि ख़ुद जाके अपने केसेस लड़ने पड़े। तो खैर वकला थक तो रहे होंगे, ज़ाहिर बात है, बड़ी इंटेंसिव ये सारी प्रैक्टिस है, लेकिन इसी दौरान बहुत सारे और वकला imran khan को ज्वाइन भी कर रहे हैं। एज I said earlier एक दो व्लॉग में कि imran khan ने वकला के लिए तो ज़मान पार्क के दरवाज़े खोल रखे हैं कि जो है जहाँ पर भी है, जिस बार का भी है, वो welcome है आने के लिए, क्योंकि बाकी लोग शायद उस तरह से जा भी नहीं पा रहे ज़मान पार्क में, लेकिन वकला की एंट्री आसानी से हो रही है। तो imran khan जा रहे हैं, बल्कि वकला जा रहे हैं ज़मान पार्क, और उनसे मुलाकातें हो रही हैं, बातचीत हो रही है। आज भी उन्होंने अपना ख़िताब भी किया और बहुत सारी चीज़ों को उन्होंने इस मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में बताया कि क्या हो रहा है उनके साथ और क्या आगे की स्ट्रेटजी है। आज कुछ पुलिस एहलकार भी ज़मान पार्क पहुँचे और थोड़ी सी सोशल मीडिया के ऊपर हलचल मच गई कि अचानक से इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार ज़मान पार्क क्या करने पहुँच गए। तो imran khan के जो वकील हैं नईम हैदर पंजोता, उनकी जानिब से ट्वीट करके बताया गया है कि ख़ातून जज धमकी केस जो था उसमें imran khan के काबिल ज़मानत वारंट जारी हुए थे और पुलिस ने आज उन वारंट्स की तामील करवाई है, यानी कोई ऐसा ख़तरे की बात नहीं है। और imran khan ने पहले से ही फ़ैसला किया था कि वो आठ जून को अदालत में पेश होंगे, इसलिए पुलिस ने वारंट की तामील करा दी। imran khan भी आठ जून को अदालत में पेश हो जाएंगे। अब इस तरह से समझने की ज़रूरत है कि एक ख़ातून जज धमकी केस एक ऐसा केस है जिसमें imran khan ने ख़ुद जाके एक तरह से माजरत भी कर ली, उनके चैम्बर में जाके माजरत कर ली, लेकिन अभी तक वो केस चल रहा है और अभी तक वो मामला उसी तरह से आगे बढ़ रहे हैं। मतलब ये केस को बहुत लंबा चौड़ा नहीं होना चाहिए, इसका जल्दी से जल्दी फ़ैसला जो भी है वो अगर कसूरवार है या कोई जुर्म ऐसा है जो उन्होंने वाकई में कोई कर दिया है, फ़ौरन से इसका ट्रायल हो सकता है, सज़ा हो सकती है। अगर नहीं किया तो डिस्चार्ज होना चाहिए। इतनी लंबी पेशियाँ, इतना ज़्यादा, इतनी लंबी एक्सरसाइज, ये महीनों, छः छः महीने, साल साल तक ऐसे मुकदमात चलते हैं। तो ये पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के लिए भी एक क्वेश्चन मार्क है कि कैसे ट्रायल को तेज़ किया जा सकता है, वरना ये एक सौ पैंतालीस सैंतालीस जो मुकदमात हैं इनको भुगतते भुगतते तो मज़ीद छः सात साल का दौरानिया दरकार होगा। खैर, अल्लाह करे कुछ बेहतरी आए इसमें। इस सारे सूरत हाल के दौरान जो एक अच्छी खबर मुझे नज़र आई आज मीडिया के ऊपर, मैंने सोचा आपके साथ वो भी शेयर कर लीजिए। अच्छी खबर ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ने ग्वादर को टैक्स फ्री जोन देने के हवाले से कुछ अमली इकदामात का आगाज़ किया है, या दे दिया गया है या उसकी कोई मंजूरी हुई है इब्तदाई तौर पर, वाट एवर। इसकी मज़ीद तफसीलात मैं जल्दी लेने की कोशिश करूँगा, लेकिन दिस इज़ द डायरेक्शन. ये वो काम है जो हमें प्रायोरिटी पे करने चाहिए, ये वो ख़बरें हैं जिनको हमें व्लॉग के स्टार्ट में आपको बताना चाहिए। ये वो मूविंग फॉरवर्ड और ब्राइट पाकिस्तान है जिसके बारे में हम सोचते हैं कि काश पाकिस्तान इस तरफ चल पड़े, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी तरजीहात कुछ और हैं। आगे बजट आने वाला है, आईएमएफ हमसे एक तरह से रूठा रूठा सा है, अपने सियासी मामलात को हम बहुत ख़राब कर चुके हैं, एतमाद का फुकदान बहुत हद तक बिगड़ चुका है, जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं उनके दरमियान उस तरह से एतमाद साजी की कोई फ़िज़ा नहीं नज़र आ रही या कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर नहीं नज़र आ रहे जिससे मामलात आगे बढ़ें, लेकिन एट the end बढ़ना है इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। तो फिर से व्लॉग का इख्तिताम जो है वो हमने इसी दुआ से करना है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के हालात पर रहम फरमाए। जो दूरियां आ गई हैं चाहते ना चाहते हुए भी ये दूरियां किसी तरह से ख़त्म हो जाए। यकीन मानिए, यकीन मानिए, सिर्फ दिल बड़ा करने की देर है और एक लम्हा दरकार है, सिर्फ एक मोमेंट दरकार है। जब किसी के दिल में ये बात आ, आ गई कि यार पाकिस्तान के लिए हमने मिलजुल के आगे बढ़ना है। वाकई ये बात फैक्ट है कि कोई एक पार्टी या कोई एक शख्स अगर ये सोचे कि वही सिर्फ सारे मसाइल का निजात दहिंदा है तो ये भी मुश्किल है। कलेक्टिव एफर्ट होनी चाहिए, जो गलतियां हो गई हैं उनसे सीख के आगे बढ़ने की ज़रूरत है। बस एक लम्हे की देर है, जब किसी फैसला साज के दिल में ये बात आ गई तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। आज तक के लिए इतना, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।